तो दोस्तों हमेशा की तरह इस संडे भी आप सभी लोगों के लिए Electric Auto Rickshaw के न्यूज चुन चुन के लेकर आया हूं, तो उन सभी को इस वीडियो के अंदर जानेंगे। लेकिन उससे पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार है तो चैनल को जरूर Subscribe करना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए जानते हैं इस हफ्ते के Electric Auto Rickshaw के अपडेट्स के बारे में। तो दोस्तों पहली खबर निकल के आती है गोदावरी इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरफ से। इन्होंने अपने electric three wheeler auto rickshaw Eblu Rozee के लिए रोड साइड असिस्ट प्रोग्राम को शुरुआत की है। इस प्रोग्राम के अंदर Auto Rickshaw का फ्लैट टायर हो जाएगा, कोई भी Auto Rickshaw के अंदर माइनर रिपेयर आती है या लॉकआउट हो जाती है, बैटरी खत्म हो जाती है, कोई भी दिक्कत आती है तो इनका एक सर्विस नंबर होगा, उस नंबर पे कॉल करेंगे तो ये उस प्रॉब्लम को उस Auto Rickshaw के अंदर वहीं पे चालू कर सकते हैं, या 40 किलोमीटर के सराउंडिंग में कहीं पे भी इनका डीलरशिप या रिपेयर शॉप होगी तो वहां तक इन्होंने टो करने की भी बात की है। इसके अलावा ये सर्विस ओवरऑल इंडिया के अंदर इनके कस्टमरों के लिए अवेलेबल होगी, लेकिन जहां पे डीलरशिप होगी वहीं पे ये प्रोवाइड कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा है कि अभी ये नवंबर में जो भी खरीदेगा, नवंबर फर्स्ट से नवंबर थर्टी तक, तो उनके लिए ये तीन साल की कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं, यानी फ्री में मिल रहा है। अभी कोई भी ये नवंबर में Eblu Rozee को लेगा तो उसके साथ ये फ्री प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होंगे। और एक बात यहाँ पे मेंशन नहीं किया, उसके बाद क्या पेड होगा या Auto Rickshaw के साथ ही फ्री में देंगे, ये इंक्लूड नहीं किया है। वैसे भी काफी सारे कंपनी ये रोड साइड असिस्ट प्रोग्राम तो Auto Rickshaw के साथ ही दे रहे हैं, लेकिन इन्होंने अभी अनाउंसमेंट किया, Auto Rickshaw कभी की लॉन्च हो गया और अभी इस प्रोग्राम को अनाउंस किया है। इसके अलावा अगर Eblu Rozee के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या तो I card में मिल जाएगी, वहां पे जाके देख लेना। और एक इसके गोदावरी इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरफ से खारू Auto Rickshaw आना बाकी है, देखते हैं कब तक आएगी। और एक बात बताना भूल गया, अभी फिलहाल इंडिया के अंदर 50 डीलरशिप से इनके अवेलेबल है। और कंपनी की तरफ से ये भी बताया गया है कि एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर, ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, ये खत्म होने तक हंड्रेड डीलरशिप से लेके आएंगे ओवरऑल इंडिया के अंदर। देखते हैं कितनी जल्दी गोदावरी इलेक्ट्रिक अपने इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं को ओवरऑल पैन इंडिया के अंदर अवेलेबल करवाएगा। तो दोस्तों पिछले हफ्ते न्यूज के अंदर हमने देखे थे फ्रेम टू सब्सिडी के गाइडलाइंस को वायलेशन करने की वजह से गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी रिटर्न करने के लिए काफी सारे कंपनियों को नोटिस गई थी। तो उनमें से ग्रीव्स कॉटन भी था। ग्रीव्स कॉटन ने 124 करोड़ का सब्सिडी क्लेम किया था, उसको इंटरेस्ट के साथ 15 करोड़ इंटरेस्ट के साथ गवर्नमेंट को रिटर्न कर चुका है। तो सब्सिडी को रिटर्न करने के बाद ग्रीव्स कॉटन ने अपने नए Electric Auto Rickshaw और टू व्हीलर्स को भी लॉन्च करने की तैयारी में लगा हुआ है। ग्रीव्स कॉटन की तरफ से अभी greave eltra का Auto Rickshaw चल रहा है, जो कि प्राइस थोड़ा हाई है एज कंपेयर टू अदर, तो इसी वजह से प्राइस इसका ज्यादा हो सकता है। मे बी अभी ये गाइडलाइंस फॉलो कर रहे हैं तो बहुत जल्द गवर्नमेंट की तरफ से इन व्हीकल्स के ऊपर भी सब्सिडी मिल सकती है, तो प्राइस घट सकती है। इसके अलावा ग्रीव्स कॉटन की तरफ से अभी पैसेंजर सेगमेंट में कोई भी Auto Rickshaw नहीं थी, लेकिन अभी greave eltra का जो वर्जन है वो वर्जन अभी पैसेंजर सेगमेंट के अंदर भी बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है। इसके अलावा टू व्हीलर्स के अंदर काफी सारे लॉन्चेस होना बाकी है ग्रीव्स कॉटन का जो ग्रीव्स इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है वो उसके तरफ से। तो दोस्तों international red dot design award 2023 के तरफ से Montra super electric auto rickshaw को बेस्ट design अवार्ड मिल चुका है design कॉन्सेप्ट के कैटेगरी के अंदर। इस अवार्ड के लिए ग्लोबली 3400 एप्लीकेशंस सबमिट हुए थे, लेकिन उनमें से 6% यानी 204 design को ही एंट्री मिली है और उनमें से 11 अवार्ड्स मिल चुके हैं वेरियस मोबिलिटी कैटेगरी के अंदर। तो उनमें से एक Montra को भी मिल चुका है 2023 का बेस्ट design के लिए। इसका design है ना बहुत ही यूनिक है इंडिया के लिए और बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कंफर्टेबल राइडिंग है। और इसके अलावा सुपर Electric Auto Rickshaw को लेकर बहुत ही जल्द बड़ा अनाउंसमेंट, बड़ा वीडियो, बड़ा न्यूज आने वाली है अपने चैनल। तो दोस्तों ये थे इस हफ्ते के Electric Auto Rickshaw के अपडेट्स। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, बहुत ही बड़ा वीडियोस आने वाले हैं। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ। Until then bye bye and see you soon.